संगीत संगीत को सीखना शुरू करने से पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि संगीत होता क्या है संगीत का अर्थ क्या है संगीत को समझने के लिए हमें आवाज को समझना होगा हमारे आसपास अनेक तरह की अवाजे है कुछ हवाजें ऐसी है जो प्रकृति द्वारा उत्पन्न होती है अर्थात स्वेही उत्पन्न होती है जैसे नेचर साउंड्स हवा, पानी, बातल करजना, बारिश ऐसी अनेक और कुछ आवाजे ऐसी हैं जो उत्पन्न की जाती हैं जैसे मनुष पशू पक्षियों या अन्ने किसी स्रोत्र के द्वारा कुछ द्वनी हमारे कान को अच्छी लगती है या कह सकते हैं हमें सुनने में अच्छी लगती है और कुछ द्वनी ऐसी भी होती हैं जो हमें अच्छी नहीं लगती हैं अर्धार वह शोर होती हैं तो हम कह सकते हैं ऐसी सभी द्वनी जो रस की श्रिष्टी करें सुनने में अच्छी लगे और जिने सुव्यवस्थित करके बजाया या उत्पन किया जाए संगीत कहलाती है भारत में अनेक महान संगीत अग्य हुए जिनोंने संगीत को अलग-अलग तरह से परिभाशित किया उनहीं में से एक भादखंडे जी के अनुसार गीत, वाद, वानृत्य तीनों कलाओं का समावेश संगीत शब्द में होता है अर्थात गायन, वादन, वानृत्य तीनों के समावेश को संगीत कहते हैं इन तीनों कलाओं के द्वारा हम अपने हर तरह के भावों को व्यक्द कर सकते हैं According to Western Music, Music is an art of sound which is made by harmony, rhythm and melody आशा है ये वीडियो आपको समझने में मदद करेगा कि संगीत क्या है, संगीत का अर्थ क्या है धन्यवाद